Welcome to Neetika study point. मैं हूं नीति और आज बात करने वाले हैं blue green algae या फिर जिसे Nil harit seval कहा जाता है या फिर cyanobacteria कहा जाता है। Blue green algae जो है उन्हें दो जगत प्रणाली के अनुसार एल्गी की एक क्लास जिसे साइनोफाइसी कहा जाता है उसमें सम्मिलित किया गया था, पर यहाँ पे इन्हें अब Nil harit seval जो है उन्हें किंगडम मोनेरा में रख दिया गया क्योंकि ये एक प्रोकैरियोटिक कोशिका है। प्रोकैरियोटिक कोशिका ऐसी कोशिका या सेल होते हैं जिनकी केंद्रक जो है या फिर न्यूक्लियस है वो पूर्ण विकसित नहीं होती है। तो पहले ऐसा माना जाता था कि ये एल्गी हैं, पर इनमें देखा गया कि इनके जो केंद्रक हैं और दूसरे जो लक्षण हैं वो किंगडम मोनेरा के जीवों के समान, स्पेशली जो कहें बैक्टीरिया है उनके समान है, इसीलिए इन्हें किंगडम मोनेरा में रख दिया गया और इसीलिए इन्हें cyanobacteria कहा गया। पहले blue green algae, उसके बाद किंगडम मोनेरा में आने के बाद इन्हें cyanobacteria कह दिया गया।
जो
cyanobacteria है उनका नाम यहाँ पे जो cyanobacteria है उसे international code of nomenclature for bacteria के द्वारा 1978 में दिया गया है। तो यहाँ पे cyanobacteria का नामकरण किसके द्वारा दिया गया है? आईसीएनबी के द्वारा दिया गया, वो भी 1978 में दिया गया। अगर हम देखें जो blue green algae या फिर जो cyanobacteria है वो कहाँ पाए जाते हैं, तो ये स्पेशली फ्रेश वाटर में पाए जाएंगे और लवण वाले और स्थलीय आवास में पाए जाते हैं। cyanobacteria जो होते हैं वो पृथ्वी पर ऑक्सीजन पैदा करने वाले प्रथम सजीव माने जाते हैं। ये याद रखिए, cyanobacteria प्रथम ऑक्सीजन पैदा करने वाले सजीव हैं। cyanobacteria प्रकाश संश्लेषी प्रोकैरियोट्स होते हैं, मतलब ये प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना जो फूड है वो प्रोड्यूस करते हैं, इसीलिए इन्हें कहा जाता है प्रकाश संश्लेषी। cyanobacteria जो होते हैं वो दिखने में नीले और हरे कलर के दिखाई पड़ते हैं और ये जो नीला हरा कलर है वो उन्हें एक पिगमेंट जिसे फाइकोसाइनिन कहा जाता है उसके कारण मिलता है। और ये दिखने में किस कलर में होंगे? नीले और हरे कलर में फाइकोसाइनिन की वजह से। अगर और यहाँ पे देखें हम तो इनमें और दूसरे पिगमेंट्स भी पाए जाते हैं जो कि है हमारा क्लोरोफिल ए जो कि हरे कलर का प्रदर्शन करेगा। सेकेंड है यहाँ पे कैरोटीनॉइड जो कि पीले रंग के लिए जाना जाता है। तीसरा फाइकोसाइनिन जैसे कि मैंने अभी बताया नीला कलर। और नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे सी फाइको एरिथ्रिन जो कि लाल कलर का दिखाई पड़ता है। अगर हम यहाँ पे एग्जाम्पल देखें Nil harit seval के तो एग्जाम्पल तो बहुत हो जाएंगे, पर जो स्पेशल जो मुख्य एग्जाम्पल है उसमें हो जाएगा हमारा नास्टाक, एनाबिना ऑसिलेटोरिया ये प्रमुख एग्जाम्पल हैं। यहाँ पे cyanobacteria का मैंने बताया कि ब्लू ग्रीन ही दिखाई पड़ते हैं मैक्सिमम टाइम, क्योंकि इनमें जो क्या है पिगमेंट है फाइकोसाइनिन वो पाया जाता है। पर यहाँ कुछ जो cyanobacteria है वो दूसरे कलर के भी हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर हम देखें ट्राइकोडेस्मियम एक cyanobacteria है जो कि यहाँ पे लाल रंग का दिखाई देता है और लाल सागर का पानी लाल इसी कारण से दिखाई देता है। आप देखे ही होंगे, सुने ही होंगे या फिर गूगल में सर्च कीजिएगा लाल सागर। लाल सागर जो है उसमें जो cyanobacteria है जिसमें लाल कलर का पिगमेंट पाया जाता है वो वहाँ पे पाए जाते हैं। इसी कारण उस सागर का जो पानी है वो लाल कलर का दिखाई पड़ता है। चलिए अब हम यहाँ पे देखेंगे different forms of blue green algae. Blue green algae जो हैं उनके बहुत रूप होंगे, जिसमें पहला है यूनिसेल्यूलर, मतलब कि एक कोशिकीय। कुछ cyanobacteria जो हैं वो यूनिसेल्यूलर होते हैं, जैसे कि यहाँ पे स्पाइरुलिना इसका एग्जाम्पल है जो कि यूनिसेल्यूलर है, अकेले यहाँ पे पाई जाती है। स्पाइरुलिना जो है वो खाने में काम लिया जाता है क्योंकि इसमें प्रोटीन की जो मात्रा है वो बहुत ही अधिक होती है, लगभग 71%। इनमें इन्हें जो है पानी के टैंक में उगाया जाता है और जंतुओं के चारे के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। सेकेंड है यहाँ पे कॉलोनियल या फिर निवाही। कुछ cyanobacteria जो है वो कॉलोनी बना के रहते हैं, ग्रुप ग्रुप बना के यहाँ पे रहेंगे। थर्ड यहाँ पे फॉर्म होगा हमारा फिलामेंटस या फिर तंतुमय। कुछ blue green algae या फिर cyanobacteria जो हैं वो तंतुमय होती हैं। इनके शरीर में बहुत सारी जो सेल है वो एक कतार में व्यवस्थित हो जाती हैं और इन तंतुओं को यहाँ पे ट्राइकॉम कहा जाता है। एग्जाम्पल अगर हम देखें फिलामेंटस का तो ऑसिलेटोरिया जो है वो एग्जाम्पल हो जाएगा। चलिए देखते हैं हम blue green algae का जो स्ट्रक्चर है वो संरचना है वो किस प्रकार से है। Blue green algae जो है एक ऋणात्मक या फिर gram negetive you bacteria के समान संरचना रखती है, क्योंकि blue green algae यहाँ पे gram negetive है। अगर हम इसके बारे में और देखें तो इसके चारों तरफ एक श्लेष्मिक लेयर पाया जाता है और ये जो लेयर है श्लेष्मा वाला या फिर कहें म्यूकस के समान, वो म्यूकोपॉलीसेकेराइड का बना होता है। इनकी जो सेल वॉल है वो दो लेयर की होगी। बाहरी जो लेयर है वो लाइपोपॉलीसेकेराइड की बनी होती है और आंतरिक झिल्ली जो है वो पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी होती है। तो सबसे पहले यहाँ क्या पाया गया, म्यूकोपॉलीसेकेराइड का एक लेयर, बाहरी लेयर। उसके बाद यहाँ पे द्विस्तरीय सेल वॉल और उसके बाद यहाँ पे थर्ड हमारा लेयर जो है वो है कोशिका झिल्ली या फिर जिसे कहा जाता है सेल मेम्ब्रेन, जो कि यहाँ पे लाइपोप्रोटीन की बनी हुई होती है। इसके अंदर अब यहाँ पे साइटोप्लाज्म पाए जाते हैं। साइटोप्लाज्म या फिर कोशिका द्रव्य जो है वो अंदर में होंगे और इन्हें भी दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है यहाँ पे पेरीफेरल साइटोप्लाज्म, इसे यहाँ पे क्रोमोप्लाज्म भी कहा जाता है। इस भाग में गैस वैक्यूल्स और यहाँ पे प्रकाश संश्लेषी थाइलेकॉइड पाए जाते हैं इसके अंदर, किसमें, पेरीफेरल साइटोप्लाज्म में। और अगर हम यहाँ पे सेकेंड भाग देखें साइटोप्लाज्म का तो वो होगा केंद्रीय कोशिका द्रव्य या फिर सेंट्रल साइटोप्लाज्म। इसे यहाँ पे सेंटो, सेंट्रोप्लाज्म भी कहा जाता है। इस भाग में न्यूक्लियोइड पाया जाता है, राइबोसोम पाए जाते हैं जो कि सेवेंटी एस प्रकार के होते हैं। और अगर हम देखें तो इसमें क्रोमोप्लाज्म और सेंट्रोप्लाज्म दोनों बिखरे हुए होते हैं। यहाँ पे आप एक अपवाद देखें तो कोई भी प्रोकैरियोटिक अगर कोशिका है तो उसमें झिल्ली युक्त ऑर्गेनेल नहीं पाए जाएंगे, लेकिन Nil harit seval जो है उसमें झिल्ली युक्त ऑर्गेनेल पाए जाते हैं। इनमें गैस वैक्यूल्स भी पाए जाते हैं, साथ ही साथ इनमें थाइलेकॉइड भी पाए जाते हैं जिसकी सतह पे प्रकाश संश्लेषी जो पिगमेंट है वो पाए जाते हैं। चलिए अब देखते हैं फूड स्टोरेज। अगर हम देखें cyanobacteria में फूड स्टोरेज किस प्रकार से होता है तो ए ग्रेन्यूल्स और बी, बी ग्रेन्यूल्स के रूप में ये जो फूड का स्टोरेज है वो करती हैं। ए ग्रेन्यूल्स जो हैं वो साइनोफाइसियन स्टार्च के बने होते हैं और ये संरचना की दृष्टि से ग्लाइकोजन के समान होते हैं। बी ग्रेन्यूल्स जो हैं वो वसा बिंदुओं के बने होते हैं। अब चलिए आगे देखते हैं नाइट्रोजन स्थिरीकरण या फिर नाइट्रोजन यौगिकीकरण या फिर नाइट्रोजन फिक्सेशन। अधिकांश जो cyanobacteria हैं वो वायुमंडल से नाइट्रोजन का यहाँ पे यौगिकीकरण करती हैं, जिससे कि भूमि की जो उर्वरता है वो बढ़ जाती है। तो अगर भूमि में हमारा जो कोई cyanobacteria हो और वो नाइट्रोजन यौगिकीकरण करे तो भूमि की उर्वरता बढ़ जाएगी, जिससे कि फसल बहुत ही अच्छी होगी और किसानों को लाभ होगा। एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पे देखें तो एनाबीना जो है वो एक एग्जाम्पल के तौर पे ले सकते हैं, जो कि एजोला की पत्तियों में सहजीवी के रूप में पाई जाती हैं। तो एजोला को अगर हम चावल की खेती में उगाएं, चावल की जो अगर हम खेत हैं उसमें उगाते हैं तो यहाँ चावल की जो उपज है वो 50% तक बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि एजोला की जो पत्तियाँ हैं उसमें एनाबीना पाई जाती हैं और ये एनाबीना जो है वो नाइट्रोजन का यौगिकीकरण करती हैं और नाइट्रोजन के यौगिकीकरण से भूमि की उर्वरता बढ़ जाती है, जिससे कि पैदावार जो है वो बहुत ही अच्छी होती है। ये यहाँ पे सिम्बायोटिक फॉर्म हो जाएगी। सेकंड है यहाँ पे फ्री लिविंग फॉर्म। कुछ जो cyanobacteria है वो फ्री लिविंग फॉर्म में पाए जाते हैं, मतलब कि सहजीवी दूसरे जीवों के साथ नहीं रहते, वो अकेले ही ऐसे ही पाई जाएंगे और नाइट्रोजन का स्थिरीकरण सॉरी यौगिकीकरण करती हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एनाबीना और नॉस्टॉक भी हो जाएंगे। ये क्या करती हैं, यहाँ पे मुक्त रूप में पानी में या फिर मिट्टी में पाई जाती हैं और नाइट्रोजन का यौगिकीकरण करती हैं, जिससे कि पैदावार जो है वो बढ़ जाती है। यहाँ पे अगर हम देखें रिप्रोडक्शन किस प्रकार से होता है तो cyanobacteria में रिप्रोडक्शन दो टाइप से होगा। पहला है कायिक जनन, दूसरा है अलैंगिक जनन। कायिक जनन में अगर हम देखें तो पहला है बाइनरी फिशन या फिर द्विखंडन। इसमें एक जो सेल है वो दो बराबर भागों में बंटकर दो डॉटर सेल में बदल जाती है, जिससे कि यहाँ पे बाइनरी फिशन कहा जाता है। दूसरा है यहाँ पे फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन की जो विधि है उसमें कोई सेल है उसका एक भाग टूट जाएगा और उससे एक नया जो cyanobacteria है वो बन जाएगा। ये अधिकतर फिलामेंटस या फिर तंतुमय वाले जो हमारी cyanobacteria है उसमें देखने को मिलते हैं। ये जो फिलामेंटस हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया, कई कोशिकाएं कतार के रूप में व्यवस्थित रहती हैं, उनमें यहाँ पे बीच में एक भाग जो है वो टूट जाता है, अलग हो जाता है और उस टूटे हुए भाग से नया जो हमारा cyanobacteria है वो बन जाएगा।
यहाँ पे नेक्स्ट होगा हमारा
Asexual Reproduction. यहाँ पे कुछ Nil harit seval जो हैं वो विपरीत परिस्थितियाँ में एकाइनेट्स का निर्माण कर लेती हैं, जैसे कि यहाँ पे नॉस्टॉक। एकाइनेट्स जो होते हैं वो अनफेवरेबल और हार्श कंडीशन में बनते हैं, जैसे कि यहाँ पे न्यूट्रिएंट की जब कमी हो, लाइट लो हो, लो टेम्परेचर हो, तब यहाँ पे एकाइनेट्स का निर्माण होता है। एकाइनेट्स जो हैं वो रेस्टिंग सेल्स होते हैं और यहाँ पे हार्श कंडीशन में सर्वाइव करने के लिए ज़रूरी होते हैं। जब यहाँ कंडीशन ठीक हो जाता है, अनुकूल हो जाता है, तब ये यहाँ पे Asexual Reproduction में भाग लेती हैं और नए यहाँ पे cyanobacteria का निर्माण करती हैं। तो इस प्रकार से रिप्रोडक्शन जो है वो cyanobacteria में होता है। बाइनरी फिजन, फ्रेगमेंटेशन और यहाँ पे अलैंगिक जनन, जिसमें कि यहाँ पे एकाइनेट्स का निर्माण होता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस ऑफ cyanobacteria. ये बहुत ही यूज़फुल होती हैं। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, नाइट्रोजन यौगिकीकरण से ये भूमि को उपजाऊ बनाती हैं। साथ ही साथ कुछ जो cyanobacteria हैं वो हरे खाद के रूप में काम ली जाती हैं। यहाँ पे और हम देखें तो कुछ cyanobacteria जो हैं वो टॉक्सिन्स यहाँ पे सिक्रीशन करती हैं, जिससे कि मच्छरों के जो लार्वा हैं वो पानी में ग्रोथ नहीं कर पाते। अब इनका फ़ायदा तो है, इनसे हानियाँ भी होती हैं जो कि देख लेती हैं, देख लेते हैं। पहला है यहाँ पे हमारा वाटर bloom. वाटर bloom की अगर हम बात करें तो Nil harit seval या जो cyanobacteria है वो पानी में बहुत ही ज़्यादा विकसित हो जाती हैं या बहुत ही ज़्यादा उग जाती हैं, जिससे कि पानी प्रदूषित हो जाती है और उस पानी में दूसरे जो जीव हैं वो भी धीरे-धीरे मरने लगते हैं। इससे ही वाटर bloom या फिर जल प्रस्फुटन कहा जाता है। अगर इसको हम डिटेल से देखें तो जो cyanobacteria है वो जल में बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ करती हैं और कुछ टॉक्सिक पदार्थ जो हैं वो स्रावित करती हैं। ये टॉक्सिक पदार्थ जो हैं उन्हें डेथ फैक्टर कहा जाता है, जिससे कि उस पानी में पाए जाने वाले जो दूसरे जीव हैं वो धीरे-धीरे मरने लगते हैं और जो पूरा पानी है वो टॉक्सिक हो जाता है और बदबूदार हो जाता है। साथ ही साथ और यहाँ पे देखें तो पानी के टैंकों में उगकर ये पानी है उसे ख़राब कर देती हैं। तो इस प्रकार से cyanobacteria का फ़ायदा भी है और हमें कई प्रकार से हानियाँ भी हो सकती हैं। आज का हमारा इस वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चन होगा, निम्न में से कौन यूनिसेल्यूलर cyanobacteria का एग्जाम्पल है? पहला है हमारा स्पाइरुलिना, सेकेंड है यहाँ पे एनाबिना, तीसरा है ऑसिलेटोरिया। आपको आंसर ज़रूर देने हैं, कमेंट करके देने हैं। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thank you so much for watching.